Hello friends, welcome to my channel. तो दोस्तों आज हम शुरुआत करेंगे अपने एक नए पेन के साथ। तो आज भी हमारे पास मौजूद है एक नया फाउंटेन पेन। तो चलिए देखते हैं दोस्तों क्या है, इसका नाम है सबमरीन। तो सबमरीन दोस्तों यहाँ पर हमारे पास ब्रांड है और पेन भी जो है पैकेजिंग काफ़ी बढ़िया तरीके से कर रखी है। पीछे देख लेते हैं यार क्या लिखा हुआ है, submarine power to express. Pricing यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों वन फिफ्टी रुपीज़ हमारी प्राइसिंग है और ये सब चीज़ें भाई यहाँ पर इसकी जो है लिखी हुई हैं, ठीक है ना। ये देखो भाई, अब इसका जो है ओपन करते हैं, पहले देखते हैं भाई पेन कैसा है, पिछले जो हमारे फाउंटेन पेन थे उनके कंपेरिजन में क्या चीज़ है। तो ये मैंने निकाल लिया इसको इस तरीके से और अब इसको ओपन कर लेते हैं। और ये यार ये मैंने ओपन किया और ये नीचे गिर गया भाई सामान। तो चलो उसको उठाते हैं और देखते हैं पेन कैसा है। ओके, ये है पेन, यहाँ पर आप देख सकते हैं आगे कैप लगा के इन्होंने दी है। I don't know मतलब क्यों दी है, पर लेकिन देखते हैं कोई रीज़न तो होगा दोस्तों स्पेसिफिक। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है सबमरीन, ये इस तरीके से लिखा हुआ है दोस्तों। पेन की जो ओवरऑल बॉडी है वो एक बार ओपन करके देख लेते हैं कि ओपन करने के बाद यहाँ पर ये प्लास्टिक इन्होंने अटका के दी हुई है ताकि भाई आ, मेरे ख्याल से शायद इसलिए कि भाई आपको इसके अंदर रिफ़िल डालनी है, ये शायद बताने के लिए। तो ये रिफ़िल हम जो है पहले इसके अंदर मैं डालता हूँ, देखता हूँ कैसी है। तो ये यार आगे पीछे हो रही है, देखना ये बार बार डाल रहे हो आगे ए आगे आगे पीछे आगे पीछे, पता नहीं क्या सीन है। चलो देखता हूँ मैं एक बार दोस्तों बैठ के क्या इसका करेक्शन है। तो ये देखिए थोड़ी सी जो है भाई इंक निब जो है बाहर आई है कुछ इस तरीके से। सो I think इसका जो है ना पीछे से कुछ बटन दबाने का सिस्टम होगा, मतलब मुझे जो फील हो रहा है वो पहले एक बार मैं देख लेता हूँ दोस्तों। फिर एक बार दोबारा ओपन करके निब को अच्छे तरीके से जो है रिफिल को अंदर मैं डाल देता हूँ और फिर उसके बाद देखता हूँ। बॉडी यार मुझे मज़ा नहीं आ रहा, बॉडी में सच में मज़ा नहीं आया मुझे उतना ज़्यादा जितना ज़्यादा पहले वाले पेन्स में आया था। तो यहाँ पर देखो अब ये मैंने जो है इस तरीके से कोशिश की है। अब ये पीछे जो है भाई, पीछे से मैं जो है इसको करता हूँ कोशिश। और ये दोस्तों Handwriting हमारे पिछले वाले पेन की जो हमने पिछला फाउंटेन पेन यूज़ किया था, और अब जो है दोस्तों इसको यूज़ करेंगे तो यहाँ पर देखिए हमने अच्छे तरीके से रिफ़िल डाल दी है और अब यहाँ पर हम लिखना शुरू कर रहे हैं कुछ इस तरीके से। ये देखिए handwriting no doubt fountain pen को जो पकड़ने की हैंडलिंग है ना, हैंडलिंग और जो निब टच होती है शीट के साथ, वो जो फ्लो है ना, मतलब वो अलग ही रहता है। ये बात तो सच है, बिल्कुल सच है दोस्तों। मतलब आपका जो एक्सपीरियंस फाउंटेन पेन के साथ होगा ना, वो जेल पेन के साथ भी नहीं हो सकता है, ना रोलर बॉल जेल पेन के साथ है। इसका एक मतलब अट्रैक्शन ही अलग है। और I think handwriting अगर आपको इम्प्रूव करनी है तो I think यार आपको ना फाउंटेन पेन से जो है शुरुआत करनी चाहिए, क्योंकि फाउंटेन पेन ज़्यादा बेटर है इन सब चीज़ों के कंपेरिजन में। तो ये देखिए Handwriting बहुत बढ़िया आती है। बस एक ही दिक्कत है दोस्तों, अभी तक हमने जितने भी फाउंटेन पेन यूज़ किए हैं वाटर प्रूफिंग तो ये नहीं होते हैं, इंक इनकी फैल ही जाती है। तो ये देखिए Handwriting दोस्तों हमने लिखी है अपने नए सबमरीन पेन के साथ, फाउंटेन पेन के साथ, और काफ़ी ठीक है, अच्छा एक्सपीरियंस है, मतलब लेकिन पिछले जो हमारे पेन थे उनके कंपैरिजन में यार मज़ेदार एक्सपीरियंस नहीं है, क्योंकि पीछे ना वो कैप भी जो है मेरे हाथों में जो है लग रही है और मुझे मज़ा नहीं आ रहा है इस पेन के साथ ज़्यादा। अब देखते हैं दोस्तों काफ़ी ज़्यादा हमारा कैसा एक्सपीरियंस रहने वाला है। ये देखिए बटन दबाओ, ये प्रेस किया, निब अंदर चली गई, दबाया ये बाहर आ गई। ये चीज़ मुझे थोड़ी सी सही लगी टेक्नोलॉजी वाइज कि निब आपकी हमेशा प्रोटेक्टेड रहेगी। अब पानी लगाते हैं तो ये देखो भाई इंक फैल गई है, है ना। तो ये था दोस्तों हमारा आज का पेन सबमरीन। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.